नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में सबसे पहले हेडलाइंस पर डालते हैं एक नज़र। कैबिनेट से मंजूर 23 सरकारी कंपनियों में हिस्सा बेचने की तैयारी में सरकार। वित्त मंत्री ने कहा, सही समय आने पर सरकार उचित कीमत पर बेचेगी हिस्सेदारी। भारत इंडोनेशिया रक्षा संबंधों को और अधिक बढ़ाने के संकल्प पर दिया जोर। ब्रम्होस क्रूज मिसाइल के संभावित निर्यात और समुद्री सुरक्षा पर प्रमुखता से हुई चर्चा। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया कि सरकार विनिवेश की योजना के तहत उन तेईस कंपनियों में हिस्सेदारी की प्रक्रिया पूरी करने का काम कर रही है, जिसके विनिवेश को लेकर कैबिनेट से मंजूरी मिल चुकी है। वित्त मंत्री ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत के तहत सरकार तकरीबन सभी सेक्टर्स को निजी क्षेत्र के लिए खोलने पर विचार कर रही है। उन्होंने आगे कहा कि कारोबार के लिए दिए जा रहे कर्ज की समीक्षा के लिए जल्द ही लघु कर्ज का कारोबार करने वाली कंपनियों और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के साथ बैठक करेंगी। इस मुद्दे पर अंतिम फैसले को लेकर उन्होंने अभी कोई जवाब देने से इनकार किया। उन्होंने इतना ज़रूर कहा कि सही समय आने पर सरकार उचित कीमत पर हिस्सेदारी बेचेगी। वित्त मंत्री ने कहा कि लगभग 22-23 ऐसी पीएसयू कंपनियां हैं जिनके विनिवेश को सरकार की ओर से मंजूरी दी जा चुकी है। इससे एक बात तो साफ है कि जिन कंपनियों को विनिवेश की मंजूरी मिल चुकी है, कम से कम उन कंपनियों का तो विनिवेश होना ही है। आपको बता दें कि अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए मोदी सरकार ने दो दशमलव एक शून्य लाख करोड़ के विनिवेश का लक्ष्य रखा है। इसमें एक दशमलव दो शून्य लाख करोड़ रुपए पीएसयू के विनिवेश से आएंगे और नब्बे हजार करोड़ रुपए वित्तीय संस्थानों में हिस्सेदारी बेचकर जुटाए जाएंगे। 27 जुलाई को भारत और इंडोनेशिया ने रक्षा, उद्योग और प्रौद्योगिकी साझा करने समेत कई क्षेत्रों में रणनीतिक सहयोग बढ़ाने का संकल्प व्यक्त किया। भारतीय प्रतिनिधिमंडल की ओर से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और इंडोनेशियाई प्रतिनिधिमंडल की ओर से रक्षा मंत्री जनरल प्रबोवो सुबियांतो थे। दोनों पड़ोसी देशों ने सुरक्षा साझेदारी को नई दिशा की ओर ले जाने के लिए प्रयासरत हैं। दोनों देशों के रक्षा मंत्रियों ने बातचीत के दौरान रक्षा और सैन्य संबंधों को विस्तार देने की समस्याओं पर चर्चा किया। बैठक के दौरान प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत, सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे, नौसेना प्रमुख एडमिरल करमबीर सिंह, वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal R K S Bhadauria और रक्षा सचिव अजय कुमार भी शामिल रहे। रक्षा मंत्रालय ने कहा कि बातचीत के दौरान दोनों देशों के बीच ब्रम्होस क्रूज मिसाइल के संभावित निर्यात और समुद्री सुरक्षा बढ़ाने को लेकर प्रमुखता से चर्चा हुई।
आपको बता दें कि साल 2018 में पीएम मोदी की इंडोनेशियन यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच एक नया रक्षा सहयोग करार भी हुआ था। गौरतलब है कि भारत और इंडोनेशिया एक पड़ोसी देश हैं। भारत के अंडमान निकोबार द्वीप समूह अंडमान सागर में दोनों देशों के बीच समुद्री सीमा साझा करते हैं। भारत इंडोनेशिया को आसियान का प्रमुख सदस्य माना है। दोनों राष्ट्र एक रणनीतिक साझेदारी स्थापित करने पर सहमत हुए हैं। और अब अंत में चलते चलते कुछ छोटी लेकिन महत्वपूर्ण खबरों पर एक नज़र, जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। लड़ाकू विमान रफाल के पहले बेड़े को 27 जुलाई को फ्रांस के बार्डीपोक्स से भारत के लिए रवाना किया गया, जिसमें पाँच विमान शामिल हैं। यह विमान 29 जुलाई को भारत पहुंचेंगे। इन विमानों को हरियाणा के अंबाला में वायुसेना की सत्रहवीं बटालियन में आधिकारिक रूप से शामिल किया जाएगा। फ्रांस से चलने के बाद ये विमान कुछ समय तक संयुक्त अरब अमीरात में फ्रांस के वायुसेना के अड्डे पर रुकेंगे, जहां पर हवा में ही इन विमानों में ईंधन भरा जाएगा। भारत ने फ्रांस की कंपनी दसाल्ट से 36 विमान खरीद रहा है, जिसमें से 10 विमान की डिलीवरी 27 जुलाई को होनी थी, लेकिन भारत ने पाँच विमानों को प्रशिक्षण के लिए फ्रांस में ही छोड़ दिया है। भारत को पहला राफेल विमान अक्टूबर 2019 में सौंपा गया था। साल 2021 के आखिर तक सारे विमान भारत को मिल जाएंगे। भारतीय प्रधानमंत्री ने 27 जुलाई को नोएडा, मुंबई और कोलकाता में तीन नए कोविड परीक्षण केंद्रों का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन किया। इन तीनों केंद्रों को भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर के सहयोग से बनाया गया है। इन तीनों केंद्रों की खास बात यह है कि कोरोना महामारी के बाद इन केंद्रों पर हेपेटाइटिस बी और सी, तपेदिक, डेंगू के अलावा दूसरी जटिल बीमारियों की भी जांच हो सकेगी। सरकार ने चीन के उनसठ एप्लीकेशन को हाल ही में प्रतिबंधित किया था। इसके बाद भारत सरकार द्वारा चीन के सैंतालीस ऐप को फिर प्रतिबंधित किया गया। यह एप्लीकेशन पहले से प्रतिबंधित उन उनसठ एप्लीकेशन के क्लोन बताए जा रहे हैं। इसके अलावा भारत सरकार पबजी सहित 275 चीनी एप्लीकेशंस को प्रतिबंधित करने की तैयारी में है। आपको बता दें कि पाकिस्तान पबजी को प्रतिबंधित करने वाला पहला देश है। प्रत्येक वर्ष 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। इसका उद्देश्य विश्व भर में हेपेटाइटिस के बारे में जागरूकता फैलाना है। इस वर्ष का थीम हेपेटाइटिस मुक्त भविष्य रखा गया है। यह डब्ल्यू एच ओ द्वारा चिन्हित आठ वैश्विक स्वास्थ्य अभियानों में से एक है। वायरल हेपेटाइटिस दिवस मनाने के लिए वर्ष 2010 दस में WHO द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया था। यह प्रोफेसर बरूच ब्लूमबर्ग के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर बरूच ने ही हेपेटाइटिस बी के वायरस की खोज की थी। आपको बताते चलें कि हेपेटाइटिस ग्रीक भाषा के शब्द हेपार यानी यकृत और आइटिस यानी सूजन से बना है। हेपेटाइटिस के पांच प्रकार ए, बी, सी, डी और ई होते हैं। यह मुख्य रूप से दूषित भोजन और दूषित जल के कारण होता है। हेपेटाइटिस बी और सी से यकृत में अस्थायी रूप से क्षति हो सकती है, जबकि ए और ई कुछ समय बाद ठीक हो जाता है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग यानी डीएसटी ने हाल ही में रूस के साथ मिलकर भारत रूस संयुक्त प्रौद्योगिकी मूल्यांकन और त्वरित व्यावसायीकरण कार्यक्रम की शुरुआत किया है। यह कार्यक्रम FICCI और FASIE के साथ साझेदारी में शुरू किया गया। इसका उद्देश्य प्रौद्योगिकी विकास के लिए भारत और रूस के स्टार्टअप्स और एमएसएमई को जोड़ना है। इस कार्यक्रम को दो वार्षिक चक्र में चलाया जाएगा। हर चक्र के तहत पांच परियोजनाओं को वित्त पोषित किया जाएगा, जिसमें दवाओं, नवीकरणीय ऊर्जा, आईटी और आईसीटी जैसे सेक्टरों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। आपको बता दें कि FICCI की स्थापना साल 1927 में किया गया था। माना जाता है कि महात्मा गांधी की सलाह पर पुरुषोत्तम ठाकुरदास और जीडी बिरला द्वारा इसे स्थापित किया गया। इसका मुख्यालय दिल्ली में है। वर्तमान समय में FICCI के साथ 2500 से ज़्यादा कंपनियां प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पंजीकृत हैं। भारत सरकार ने हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुरोध पर एक मिलियन डॉलर की चिकित्सीय सहायता उत्तर कोरिया को भेजी है। यह चिकित्सीय सहायता WHO के एंटी ट्यूबरकुलोसिस कार्यक्रम के तहत भेजी गई। यह सहायता उत्तर कोरिया में बढ़ते टीबी मरीजों को देखते हुए किया गया। भारत 2025 तक देश से टीबी को खत्म करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। वहीं WHO 2030 तक पूरे विश्व से टीबी खत्म करने की योजना पर काम कर रहा है। आपको बता दें कि कई देशों ने उत्तर कोरिया के तानाशाही रवैये को देखते हुए उत्तर कोरिया पर प्रतिबंध लगाया है, जिसमें अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, दक्षिण कोरिया और रूस जैसे देश शामिल हैं। संकट के इस दौर में भारत द्वारा भेजी गई यह चिकित्सीय मदद उत्तर कोरिया के लिए संजीवनी का काम करेगी। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।